Hello guys, welcome back to another video of real official 1K। और आज आप लोग देख रहे हो एडसेंस की प्रॉब्लम है, वो है पिन से रिलेटेड। दोस्तों अगर आपका पिन नहीं पहुंचा है, आपने अप्लाई किया है, महीने हो गए, दो महीने हो गए और अभी तक आपको पिन रिसीव नहीं हुआ है, जैसे कि आपको यहाँ पे ब-, दिख रहा होगी बैकग्राउंड में कि यहाँ पे हंड्रेड सेवनटीन डॉलर्स हो चुकी थी, लेकिन अभी तक मैं, मुझे पेमेंट रिसीव नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा ऊपर में, your YouTube payments are hold as your account issue to be fixed. मतलब कुछ प्रॉब्लम है जो कि हमें प्रॉब्लम को सॉल्व करनी होगी। To start earning from AdSense you need to add your payment info and connect your site, ठीक है ना। और जैसे ही मैं एक्शन पे क्लिक करता हूँ दोस्तों, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो वो डायरेक्ट पेमेंट वाली सेक्शन में चली जाती है एक्शन पे क्लिक करते ही, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा लोड हो रहा है और यहाँ पे देखने को मिलेगा there are issue with your payment accounts. आप देख रहे हो कि मुझे पेमेंट आ रही है, वो मुझे दिसंबर में ही मिल गई थी, नवंबर में ही मिल गई थी, लेकिन अभी तक मैं दो महीने से पैसे को रिसीव नहीं कर पाया। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, अगर आपके साथ भी अगर सेम इशू है तो, अगर पेमेंट्स होल्ड हो रही है पिन वेरिफिकेशन की वजह से, पिन आपके घर तक नहीं पहुंच रही है, एड्रेस पे नहीं पहुंच रही है, तो ऐसे हालत में आप क्या कर सकते हो दोस्तों। नॉर्मली आप देखो कि आपको कहा जाएगा कि ट्रबल शूट करने का, लेकिन जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों, ट्रबल शूट करने से फ़ायदा नहीं होता है। वो बस जहां से स्टार्ट करे गोल गोल घुमाएगा आपको, उसके अलावा आपको कोई सॉल्यूशन मिलने वाला नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए पेमेंट ऑप्शन भी दे दे रही है, ऐड पेमेंट का यहाँ ऑप्शन आ गई है, लेकिन क्या है अभी तक ये डालने का फ़ायदा नहीं होगा जब तक हम यहाँ पे आगे काम नहीं करेंगे। तो हमारा काम क्या है दोस्तों, वेरिफिकेशन चेक। यहाँ लेफ्ट साइड में आप देखिए नीचे में, यहाँ पे पेमेंट के नीचे वेरिफिकेशन चेक है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने you have attempt three attempts remaining, मैंने तीन बार ऑलरेडी ट्राई कर लिया, मतलब तीन बार मैंने अटेम्प्ट किया कि मेरे एड्रेस पहुंच जाए, लेकिन अभी तक एड्रेस पे नहीं पहुंची है दोस्तों। तो आपको करना क्या है, अगर आप चाहते हैं कि आ, ये मेरा एड्रेस पे आए, कैसे आना है, क्या करना है, नहीं करना है, तो सिंपल से इसका मैं आपको जवाब दूंगा और बहुत ही एक सरल तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों आपको करना क्या है जनरली कि सारी डिटेल आपको सेम रखनी, कोई भी डिटेल आपको चेंज नहीं करनी है। आपको थोड़ा सा जो चेंज करना है वो है एड्रेस पे। दोस्तों अगर आपके खास करके ये प्रॉब्लम कहाँ हो रही है, जो छोटे छोटे गाँव है ना, जहाँ पे थोड़ा रीच कम है या फिर नहीं पहुँच पा रही, तो आपको करना क्या है, आपको ऐसे एड्रेस पुट करनी है या फिर ऐसे कोई अगर आपके जान पहचान के होंगे या कोई रिलेटिव्स होंगे जो थोड़ी बहुत मतलब उस टाउन में या सिटी में रहते हैं, तो उनका एड्रेस पुट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो एड्रेस था वो कुछ और था, तो फिर मैंने क्या किया था, यहाँ पे एड्रेस खुद का एड्रेस डाल दिया मैंने। जैसे कि आपको बैकग्राउंड में दिख रहा है सेंट, यहाँ पे मैंने तीन तारीख को फिर से अप्लाई किया था। तो दोस्तों फिर से अप्लाई कैसे करना है आपको, चलिए वो मैं बताता हूँ आपको, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, रिसेंट पिन में टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे you, you can only request a pin, pin every three weeks. तो यहाँ पे क्या करना है, रिसेंट में आपको करनी है और रिसेंट से पहले आपको जानी है पेमेंट इन्फॉर्मेशन में। अब पेमेंट इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे मैनेज सेटिंग, आपको यहाँ पे दिख रही है ना, मैनेज सेटिंग रुकिए, अभी थोड़ा सा आपको और क्लियर हो जाएगा ताकि आप सारा कुछ अच्छे से देख सको। यहाँ पे आपको दिख रही है, मेरे जस्ट बगल में आपको दिख रही है ये मैनेज सेटिंग है ना। मैनेज सेटिंग में आपको क्या करनी है, क्लिक करनी है दोस्तों। तो अब चलिए मैनेज सेटिंग में क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा पेमेंट आईडी, यहाँ पे सारा कुछ है तो उसको हटाएंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे कि आपको यहाँ पे नेम एंड एड्रेस है तो नेम एंड एड्रेस में जाके आपको कर देनी है क्लिक। तो मैं नेम एंड एड्रेस में क्लिक कर दूंगा और नेम एंड एड्रेस में आपको क्या करना है दोस्तों, ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि मैंने कुछ एड्रेस डाला है और आपको क्या करना है, उस एड्रेस को एडिट कर देनी है। और एडिट करने के बाद दोस्तों क्या करना है, इसको सेव कर लेनी है, ठीक है ना। इसको सेव कर लेंगे और सेव करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, वेरिफिकेशन चेक वाले में जाएंगे। सारा मैंने एड्रेस चेंज कर लिया और एड्रेस में आपको क्या करना है, ऐसे फ्रेंड का या रिलेटिव्स का डालना है जो लाइक टाउन में रहता है या फिर सिटी में रहता है, ये आपको करनी है। अगर आप इतना कर लोगे तो फिर बढ़िया है। फिर आपको क्या करना है, रिसेंट में क्लिक करना है। जैसे रिसेंट में करोगे दोस्तों, यहाँ पे एड्रेस का ऑप्शन देगा, एड्रेस में आपको दिखाएगा कि ये एड्रेस है, तो वो एड्रेस को मैच करते हुए थोड़ा वेरीफाई करके उसको सेंड कर देना, ठीक है ना। तो सेंड करते ही यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हो कि ये राइट साइड में ये मैंने खुद का एड्रेस डाला और ये जो उपासना है ये दूसरा दूसरे का चैनल है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, जो AdSense PIN है वो मेरे अपने एड्रेस में आएगा, मेरे एड्रेस में आएगा। अब उस एड्रेस से क्या करेगा, और जब जैसे पिन आएगा तो मैं इस पिन को यहाँ पे 6 डिजिट वाली जो पिन होती है वो दोस्तों यहाँ पे डाल देंगे और वो जो पिन इस टाइप से पिन आपको देखने को मिलेगा। और इस ये पिन आपको कितना 21 डेज में या 25 डेज के अंदर मिल जाती है, 3 वीक्स के अंदर मिल जाती है लगभग। और इसके अंदर आपको यहाँ पे पिन देखने को मिलेगा। इसके अंदर ये जो पिन है 6 डिजिट, इस डिजिट को यहाँ पे आपको पुट कर देनी है। इस जगह पे आपको इस डिजिट को जैसे पुट करोगे, जैसे कि 79 यहाँ पे जो डिजिट है 7053, ये डिजिट को यहाँ पे सबमिट जैसे करेंगे दोस्तों, ये मेरा पिन वेरीफाई हो जाएगा। और जब पिन आपका वेरीफाई हो जाएगा तो आप पेमेंट इन्फॉर्म में जाके, पेमेंट इन्फॉर्मेशन में जाके आप क्या करना, बैंक डिटेल जो है, बैंक डिटेल को आप वहाँ पुट कर देना दोस्तों। यही एक तरीका है, अगर आप ऐसे करते हो तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व सॉल्व हो जाएगी, 100% सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। तो अगर वीडियो को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक करें और कोई भी और दूसरा रिलेटेड अगर आपको क्वेरी है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और अदरवाइज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे भी हाँ डिस्कस कर सकते हैं और कोई भी इशू हो हमारे साथ वहाँ पे ज़रूर शेयर करें ताकि आपकी प्रॉब्लम को वहाँ से सॉल्व किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और किसी को प्रॉब्लम हो तो वीडियो को शेयर करके ज़रूर उन तक पहुँचा देना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care, stay safe and thanks for watching.